Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने सैमसंग गैलेक्सी f34 के फ़ोन में रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और डेली डाटा यूजेज अपने स्टेटस बार में कैसे शो करेंगे। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, क्योंकि आपके फ़ोन के सेटिंग में ये फीचर नहीं है। प्ले स्टोर ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको सर्च करना है नेट स्पीड इंडिकेटर। इसके बाद बहुत से एप्लीकेशन मिलेंगे। ये एप्लीकेशन हमारे फ़ोन में देख सकते हो, जो दूसरे नंबर पे है, यही वाला आपको डाउनलोड करना है। तो एप्लीकेशन आप लोग देखेंगे तो काफ़ी छोटा एप्लीकेशन है, एक एमबी से भी छोटा है और पाँच मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोडर हैं। आप इसको डाउनलोड करके ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को जैसे ही ओपन पर क्लिक करते हो, यहाँ पे अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करके उसको परमिशन देना है। सबसे फर्स्ट ऑप्शन ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है अनेबल इंडिकेटर का, और यहाँ पे डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड शो करने लगता है। अब थोड़ा नीचे आते हैं, एक ऑप्शन मिलता है डेली डाटा यूजेज का, आप इसको ऑन कर देंगे, डाटा यूजेज भी शो करने लगेगा। फर्स्ट टाइम क्लिक करेंगे, ओपन सेटिंग पर क्लिक करेंगे, परमिशन मांग रहा है नेट स्पीड के क्लिक करके आप इसको परमिशन दे देंगे। बैक आ जाते हैं। इसके बाद वाईफाई यूजेज भी आप लोग शो कर सकते हो और downloading uploading speed mobile data usage सारा कुछ यहाँ पे देख सकते हैं शो करने लगे। आप एप्लीकेशन को यहाँ से कट कर देंगे फिर भी ये वर्क करेगा, आपको हमेशा यहाँ पे देखने को मिलता रहेगा।